दोस्तो नमस्कार आज मैं आपके सामने एक नई महत्पुन जानकरी लेके सामने आया हूँ जैसे कि आप अपने सामने देख रहे हैं कि यह पलस ओक्सिमेटर है और यह पलस ओक्सिमेटर जैसे कि आप सभी जानते कि आज कल कोविट का कोरोना का टाइम बहुत चल रहा है तो मैं आप देख पा रहे हैं कि मैंने पलस ओक्सिमेटर एक पिशेंट के उंगली में लगा दिया है तो इसमें आप जिसलाइक देख पा रहे हैं कुछ चीज़ है रहती है पहली तो यह है कि एस्पी ओटू आपको दिख रहा होगा उसके बाद मैं आपको पलस रेट दिख र मैं आज आपके सामने यह भी बताऊँ होगा कि इसकी normal ranges क्या क्या हो सकती है जैसे कि आपके सामने देख रहे हैं इसका जो spo2 है इस patient का 98 है अब spo2 क्या है और उसके सामने लिख़ा है जैसे की percentage अब spo2 हमेशा % में होता है SPO2 का मतलब है saturation अब saturation जो आपकी body में कितना oxygen है उसका level बताती है जिसलब इस patient का saturation बता रही है 98 तो अब इसकी body में 98% saturation है उसके बाद में saturation की बाद अगर करें तो covid के time पे अगर इसका saturation 95 से below होता है तो patient को दिक्कत होती है सास लेने में यही चीज में जान करें आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि covid के patients की 95 से हमेशा नीचे आएगी तो आप यह पचान सकते हैं कि यह covid का patient के थोड़े sadness symptom से या फिर कोई लक्षन इसमें है क्योंकि इसको सास लेने की दिक्कत हो रही है अगर यह 90 से नीचे जाता है तो एकदम आपको hospitalization अपने patient को करने की जरत पढ़ सकती है इसलिए आप सभी लोग pulse oximeter के बारे में जान लें और सभी लोग अपने घर में यह चीज जिसको covid की patients उनके पास में वो चीज अपने घर में यह चीज रख सकें अब second thing आप देख पा रहा है कि right side में है यह PR BPM लिख रहा होगा इसका क्या मतलब है इसका मतलब यह है कि pulse rate जो है आपकी breathe per minute कितनी आ रही है वैसे दोस्तों मैं आपको यह बता दूँ कि normal range दो होती है इसकी 60 से 90 तक कि इसकी normal range होती है अगर किसी patient की 60 से कम होती है pulse rate तो समझे कि उस patient को दिक्कत है अगर इसकी pulse rate अगर 100 से भी उपर गई या 90 से भी उपर गई तो भी patient को दिक्कत है तो normal range जो इसकी होती है वो 60 से 90 के बीच में होती है अब जैसे इस patient की rate 94 breathe per minute है तो ये normal की ही range में आता है 90 के लगबग normally ही माना जाता है तो इस patient को ज़्यादा दिक्कत नहीं है अगर इस patient की pulse rate बहुत ही कम रहती अगर 60 से कम रहती तो इसके parameters में changes है इसका मतलब इसको कोई न कोई दिक्कत आई है और हमको इसको doctors के concentration कराना बहुत ही जरूरी है या फिर patients की heart rate या फिर breathe per minute इसकी जो है वो 100 से उपर आती तो भी इस patient को दिक्कत है तो भी हमको doctor से सलानेने की जरुरत है क्योंकि इसकी जो धड़कन है वो 100 से उपर जा रही है अब आपको मैंने यह दो चीज़े बता दी एक तो है saturation एक है pulse अब इसकी दो जानकर यह सभी लोग जहातर लोग जानते लेकिन इसकी बीच में आग देख रहे होंगे इसके बीच में लिखी है PI percentage अब PI percentage का क्या मतलब होता है PI percentage का मतलब होता है कि performance index इसका मतलब यह है कि इस patient का performance index 6.5% आ रहा है तो 6.5% ये 7.9% ये normal range पे है अगर इसका 0.5 से नीचे होता है तो performance index किस काम में आता है ये pulse oximeter ये आपको दर्साता है कि performance index है वो आपकी हर जगे कितनी oxygen ले जा पा रहा है आपकी हर नसों में कितनी no oxygen ले जा पा रहा है अगर ये 8.2 है 20 तक भी होता 5 से 20 तक भी होता तो ये इसकी normal range याने कि आपका patient जो है oxygen अच्छी तरीके से ले पा रहा है इसलिए मैंने आपको जानकरी दिये क्योंकि spo2 और pulse rate ये आपकी बहुत जरूरी है वो भी covid के time पे covid के time पे भी आप पता लगा सकते हैं कि आपके अंदर किसनी saturation percentage oxygen आ रही है अगर कम आ रही है तो जैसा कि मैंने अभी बताया था आपको कम आ रही है 95 से कम तो आपको doctor से सला लेने की जरुरत है अगर normal आ रही है तो फिर कोई जरुत नहीं है आपका saturation level maintain है तो यही 3 parameters जो आपके बहुत ही महतपूर्ण है इस covid कान में इस covid time में जो कि आप पता लगा सकते हैं जो कि मैंने आपको इस वीडियो में बता दी है यही जानकारी बहुत महतपूर्ण है कि आपको अपने दिमाग में रखनी है इस वीडियो के मातम से मैं आपको पहुचा रहा हूँ शुक्रिया